हेलो फ्रेंट्स मैं डॉक्टर रासीजेग, M.D.A.M. NLP General Counselor Coach आप लोगों का स्वागत करती हूं मेरे YouTube चैनल के आज मैं आप लोगों के साथ जो हमने पिछले वीडियो में बात की थी कि कैसे हम किसी भी पैटन को, किसी भी हैविट को तोड़ सकते और जब हम इस स्रिक्वेंस में बात करने वाले हैं, तो मैं चाहूं कि अगर आपने पार्टन नहीं देखा है, तो आप उसे जरूर देख लिए, ताकि आपको बहुत अच्छे से लर्निंग मिल जाए कि कैसे आप किसी भी हैविट को तोड़ सके या कैसे आप किसी भी पैटर्णिंग को चेंज कर सकें, तो आज हम बहुत ही कमाल की टापिक पर बात करेंगे कि कैसे किसी भी हैविट को हम बदल सकते और जब मैं इस विशे में बात कर लेंगे, तो मैं आज आप लोगों को जो भी टेक्निक्स बताने वाली हूं, जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में भी कहा था, कि सारी जो इस वीडियो में टेक्निक बताऊं हुगी, वो NLP-based होगी, मतलब Neuro Linguistic Programming, जिस साइंस में मैं काम माइन का बहुत ही बहतरीन साइंस अगर आप अपने लाइफ में टांस्फोमेशन चाहते हैं, और आप चाहते हो कि आप अपनी खुद की मदद कर सको, और लोगों की मदद कर सको, और आप ये चाहते हो साथ में, कि सिर्फ बाते नाम, बर्कि वाकर ही में कोई प्रैक्टिक तो आज आते हैं हम अपने topic पे जोगी है कि हम कैसे किसी भी pattern को, कैसे किसी भी habit को change कर सकते, तोड़ सकते, बदल सकते तो यह जो मैं टेक्निक आप टोगो के साथ share कर रही हूँ, यह है NLP की sub-modality की टेक्निक नाम में कुछ नहीं रखा है, मेरा नाम, अगर कुछ और भी होता, कभी मैं यही कर रही होती, जो मैं भी आपको के साथ transformation में मदद करूँ, वही कर रही होती, तो हम जड़ी से जानते हैं कि क्या वह टेक्निक है जिससे हम इस pattern को change कर सकें, तो यह है वह टेक्निक ऐसी effect कि चलो करने से पहले हम कुछ analysis कर दें, कुछ जान ले कि हमारे साथ कैसे चीज़े हो रही है, हमारे mind में यह habit किस form में पड़ी हुई है, तो इसके लिए आप चाहें तो आप खुली रखके भी इन चीजों को analyze कर सकते हैं, या चाहें तो आप बंद करके भी इन चीजों को analyze कर सकते ह तो आई हो, आप लोगों ने आख बंद कर ली होगी, तो आपको यह देखना है, कि अभी यह मेरी habit है, या अगर मैं कहूं कि आप इस habit की विश्चे में सोचने की कोशिश कीजिए, जिस habit को आप छोड़ना चाहते हैं, तो आप देखेंगे कि habit जो है, जैसे मान लिज़े आ करते हैं, तो आप अपने आप को हो सकते हैं, समें smoking करके वे देख रहे हो, आपके हाथ में cigarette हो, और इस दौरान ये सारी चीज़ें बिल्कुल colorful हो, और बिल्कुल life size की होगी, ये सारी चीज़ें, आपके पास में होगी वो smoking करते हुए जो आपकी photo है, वो photo, और हो सकता है कि आपको अंदर से उस cigarette को देखते हुए ही, एक feeling आरे हो कि मैं जल्दी से इसका एक कस लेगू, जल्दी से मैं cigarette को पीलू, और इसके साथ एक particular location में वो होगा, कि वो बिल्कुल आपके आँकों के सामने होगा और आप करसा लग रहा होगा, जैसे आप अभी उसमें present हैं, और आप उन चीज़ों को वैसे ही feel कर पा रहे होंगे, जैसे कि आप cigarette पीते हुए feel करते हैं, और आप कह रहे होगे हाँ, बिल्कुल यही चीज़े हो रहे हैं, तो ऐसे ही है कि जब हम किसी चीज़ों के साथ associated होते हैं, जो हमारी habit है, जिसको अभी हम कर रहे हैं, जो हमारी present time मे जिनको हम बिल्कुल continuously करते हैं, वो habits जो है, सबसे पहले तो colorful होती है, bright होती है, life size की होती है, वो एक particular area में होती है, जिसे हो सकता है, वो हमको बिल्कुल अपने आपों के सामने दिख रहे होती, यह कुछ इस level पे होती, और plus इसके साथ यह होगा, कि वहाँ पे आप अपने मैं आपको महसूस कर पा रहे होंगे, कि हाँ मैं हूँ, मैं कस ले रहा हूं सिग्रेट का, और साथ मैं आपको बहुत ही, जैसे आप फील करते हैं उस समय, वैसे ही feeling अभी आपको हो रही होती, तो यह particular habit के साथ scenario होती है, कि हाँ, अगर मेरी habit है कि मैं अच्छे से पढ़ाई करती हूँ, तो मुझे books दिखेंगी, या मैं अपने आपको बुक पढ़ते में देख पाऊंगी, प्लस कहिना कर नहीं, वो जो मेरी image होगी, वो book से पढ़ाई, book के साथ, वो life size की होगी, colorful होगी, मेरे close होगी, और हो सकता है कि मैं अपने आपको वहाँ देखूंगी, तो य और खासकर go memory, जिसको हम habit के form में या ऐसा कहें, कि जिससे मैं associated हूँ, जिस चीज को मैं विल्कुल करी रही हूँ, जिसमें मेरा मन लग रहा है, जिसमें मेरा interest है, वो सारा इस form में दिखता है, और इसके against, अब एक और आप, आप लोगों से मेरी request है, कि आप आप आखे खोल इसके बाद आपको एक बार हम फिर से request करूंगी friends, कि आप आखे सीर से birth कर दीजें, और इस बार हम उची डोकिविशे में देखेंगे, जिनमें हमारा मन नहीं लगता, जैसे for example, smoking में भी हमारा मन लग रहा था, तो यह इस तरीके से smoking रिप्रेजेंट थी, ऐसे ही, अभी मा मान लेते हैं कि हमारा मन exercise में नहीं लगता है, तो अब हम देखेंगे कि exercise हमारे माइन में किस तरीके से रिप्रेजेंट है, किस तरीके से वो exercise मुझे दिख रहे हैं, तो जब आप आपको बंद कर चुके हैं, ऐसा मेरा मानना है, तो अब आप कल्पना कीजिए, imagination में कि जो चीजें आपको पसंद नहीं है, जो habit आपको पसंद नहीं है, लेकिन यह ऐसा कहूं कि वो habit जिसको आप apply करना चाहते हैं अपने life में, लेकिन अभी किसी कारण से हो नहीं पा रहे हैं, जैसे आप दूद पीना चाहते हैं, लेकिन तहीं न तहीं आप उस दूद को avoid कर तो उस दूद के ग्लास के कर्वना कीजिए कि वो दूद का ग्लास आपको कहां दिख रहा है और कैसा दिख रहा है जी हां और मुझे लगता है कि अभी तक आप इन चीलों को देख चुके होगे वो दूद का ग्लास आपसे कुछ दूरी पे होगा ब्लेक और वाइट होगा कहीं नीचे कॉर्णर में पड़ा होगा और उसके साथ आप अच्छा मैसूस भी नहीं करें होगे उतना आप एसोसियेट भी फील नहीं करें होगे यह एसोसियेट नहीं हो पारे होगे आप जाहां एसा ही हो रहा है तो बिल्कुल ऐसा ही होता है जब हमारा किसी चीज पर इंट्रेस्ट नहीं होता है तो उन सारी चीजों का रिप्रेजेंटेशन हमारे माइंड में कुछ इसी तरीके सोते हैं कि वो चीज़ें दूर होंगी ब्लेक एन वाइट होंगी, डल होंगी, डीम होंगी, कहीं नीचे कॉर्णर पर एक साइड होंगी और उसमें हम एस्टोसियेटेड नहीं होंगे अब आप लोगों से रिक्वेस्ट एफ्रेंस कि आप अपने आखे खोल ले और एक बर फिर से चारो तरफ देखें इस तरीके से, तो फिर हम इस विशय पर आ जाते हैं हाँ, आप अभी तक आप लोगों ने ये साधी चिजए कर ली होंगी तो फिर से मैं इस विशय में वाफिस लॉड़ती हूँ कि जिन चीजों से मेरा माइट या जो मेरी हैबित है कि अभी मैं कर रही हूँ चाहिए वो अच्छी हो या बुड़ी हो, वो हमेशा मुझे अपने पास में दिखेगी, कलरफुल दिखेगी, लाइफ साइस की दिखेगी और बिल्कुल सेंटर में दिखेगी, मेरे क्लोज होँगी और वो चीजें जिसमें मैं इंट्रेस्ट क्लिएट करना चाहता हूँ, या चाहती हूँ, लेकिन वो चीजें जो है मुझे कहां दिखेगी, बिल्कुल कहीं कॉर्णल में दिखेगी, मैं उसे अप्रसेटेड नहीं होँगी, छोटी होगी, छोटी होगी वो चीजें साइज तो यही से टेक्निक शुरुआत होती है और मुझे पता है कि आपको बहुत मजायागा और जैसे आप इन टेक्निक्स का अप्लाइब करेंगे आपके लाइफ में चेंज़ आने लगेंगे तो करना यह है तो हमने अब यह समझ गया कि मेरा मैं कौन से चीज को कहा रखता है और कैसला नगानी इतता हुआ ठीक है जो द bien सुर्ण करते हैं ऐसा लीकि तो चाहिए आपने को और में चालु मुझे करना है चाहिए स्मझ लेते हैं कि मेरे आखों के आगे तरी के गई सक्रीन मैं अधर स्कुने तरीक के स्क्रीन है तो मेज़े मेरे साथ चाहें तो कर सकते हैं तो आख खुली रख अको जिस्केणिग को कर सकते हैं। या आखो को बया करके भी इस किसी लिड्रकल, वाप हम कि जादा है। कि जो मुझे स्क्रीन में सामने की और स्मोकिंग करते हुए मेरा चहरा दिख रहा है अपनी इमेज में देख पा रहे हूं उसको मुझे कॉर्णर पे डालना है किसी भी कॉर्णर पे आप इसे रख सकते हैं जहां भी आपने बोड़ी सिंट्रेस्ट का लोकेशन देखा होगा कि जो मेरा इमेज मुझे दिख रहे है कि मैं जो थोड़ा सा और मैं आपके पास सारी ताकत है कि आप अपने माइंड को अपने कंट्रोल में लेके किसी भी हमिट को चेंज कर सकते हैं तो इस बिलीब के साथ हमेब फिर से इस टेक्निक को करने की कोशिश करते हैं क्या करें अभी यह मेरा मेंटल स्क्रीन है इस में जो मैं स्मोक करते हुए आपको देख रहे हुए इसको हम धीरे दीरे कलर को सबसे पहले दील कर देंगे इसे प्ने कर दिखे इसे और प्रुछं क्रदीग के बाद इस फोटो को फुड़ा सब पीछे की और पुष हो रही है इसके साथ आप इसे ऐसे फील किजिए कि घीरे घीरे अपना जो feeling है वो खोते चले जारी है कहीं इस तरीके के किसी color में मिलते चले जारी है जिसको आप बिल्कुल dislike करते हैं जो आपको बिल्कुल पसंद ना और इसके बाब, जब हम ऐसे चोटा जब आहिसा है , इस फोटो को छोटा कर दीजिए , अभी एक लाइस साइस की है , इसे छोटा कर दीजिए ... आप आप इसे छोटा कर चुकी होगी, और जब आपने इसे छोटा कर दिया है, तो इसमें एक particular moment होगा, में भी इस पिंग कर रहा होगा, और किसी तरीके का इसमें moment होगा, तो अब मैं आपसे request करते हूँ कि आप इस moment को pause कर दीजिए, जैसे हमारे पास TV के remote होते हैं, कि हम किस इसे भी pause कर दीजिए, और जब आप इसे pause कर चुके हैं, तो इस वीडियो के इस image को आपने black and light कर दिया, आपने blur कर दिया, आप चाहिए इसे और blur कर सकते हैं, या इसमें बहुत सारा black paint आप fake सकते हैं, imagine कीजिए, ये बड़ा सा बांती है, उस बांती में बहुत सारा black paint भर और आप उसके उपर इसे fake रहे हैं, और जब आप इसा कर चुके हैं, आप हाट के movement से भी क्रिया को कर सकते हैं, की मैं इसी बालती से उठा के color को उसके उपर उठेल रहा हूँ, जब आप इसा कर चुके हैं, तो आप से एक बार request different, इस image को आप corner में ले आए, जहां पर हमने उस location में ले आई है, जहां पर हमने उस dislike वाली चीजों को देखा था, चाहे वजूद का glass की जगह थी, और जो भी एक जगह थी, I hope आपने असा कर लिया होगा, अब आप एक काम दीजे friends, की आप जब आप इस तरीक से कर चुके हैं, तो एक बार आप चेक कीजिए, की क्या ह जो मैंने change किया, वो सही में change हुआ है, क्या वाकरी में, अभी मुझे smoking भी दिख रही है, या change हो गई उसकी जगह, और जब आप ऐसा कर चुके हैं, I hope आप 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 ऐसा कर चुके होगे, और अगर ऐसा नहीं हुआ है, तो आप इस टेक्निक को कही बार कर सकते हैं, और पा पाउस कीजिए, गलर कीजिए, और उसे size में चटा करने के बाद उसके location को change कीजिए, एक बार फिर से इसी तरीके से दवराएं कि इस image को मैं दूर कर रहे हूं, छोटा कर रहे हूं, ब्लर कर रहे हूं, और इस धीरे-धीरे-धीरे किसी और ऐसे color के साथ मिलते जा रहा है, जो मुझे पसंद नहीं है, या फिर में बालती भर के color उसके उपर उड़े उपता जा रहे हूं, जिससे वो अपने power cook होते जा रहे हैं, उससे में disassociate होते जा रहा हूं, और धीरे-धीरे-धीरे, वो जो है, इमेज हो पुरी तरीके से खराब हो चुकी है, और उसके बाद वो भार में उसे मीचे लाके रख पारा हूं, ऐसा जल्डी-जल्डी कीजिए, फिर से एग बात पर पर पुना कीजिए कि वो इमेज है, वो दूर होते जाली है, बल्र होते जाली है, अपना power को चल्डी जाली है, और उसके बाद आप उसकी size को छोटा कीजिए, और उसके के साथ उसे मिक्स करते जाए उसके कलर को जो बिल्कुल आपको पसंद नहीं हो और उसके बाद उसके लोकेशन को चेंज कीजिए और ऐसे फिर से एक बार करते हैं और इस पार यह अन्ट होगा इस है जैसे कि मुझे पुरा भरोसा है इस टेक्निक पे तो इस वीडियो को इस इमेज को आप दूर कीजिए ब्लेकन वाइट कीजिए ब्लन कीजिए और चोटा कीजिए साइज में और बहुत दूर ले जाए उसको बहुत सार पैंट डालें या ऐसे कलर के साथ मिलाई है जो आपको बिल्कुल पसंद नहीं है उसे छोटा करने के बाद उस इमेज को आपजी प्रत्री करह कोऊ डेँर हुआ से कारू सकते हैं या अपना नाम उल्क हुले सकते हैं आप ने हम ही इस पेनिक्टिकि प्रद्व की यह एच एस ए आई एच एस ए आई इसे एनेपी में स्टेट ब्रैक करना कहते हैं तो इसके पिशिम हम नहीं जाएंगे तो ऐसा मैं मान्तियों की साग़ी तक आप ऐसा कर चुके होगी तो इसके आगे क्या करना है तो इसके बाद आप फिर से आठ बंद कीजिए और चेक कीजिए कि क्या वो वीडियो जो मुझे अभी तक देख रहे थी वो जो फोटो मैपने आपको देख पा रहा था या देख पा रहे थी कि smoking करते हुए ए जिसको करते हुए वो उसी तरीके से दिख रही है जैसे पहले थी यह आपको चेंग हो चुकी है यह आप मुझे उस वीडियो को या उस फोटो को देखने के बाद कितना मन कर रहा है इसको एक बाद चेक करने की कोशिश की करेगा हागे ओच पूरा वरोसा है कि आपकी स्मूकिं करने की वो चेंग हो चुकी होगी और जो सारी चीजे वोगा इस तरीके से फएल बहुतर नहीं के चेंग हो गयी और आप सुच रहोगे कि अरे हां थी के स्मूख सीगरेटी तो है कुछ इस तरीके से आप इस समय कर रहे होगी और इस चीज के लिए आपको में एक बहुत ही अच्छे से अशूर कर सकते हैं कि जब आप इन तेखनीक को कर रहे हैं तो हो सकता है कि आपको पहले बार में रिज आपको दूबारा थी बारा ये टेकनिक करना पड़े तो अगर आपको एस तेखनीक करने की जरूरत पर सकते हैं और इसके साथ यह और आपको बहुत ही कमाल की बात सेर करूंगी टेर्टी में ॅगर आपको इस तेखनीक से पादा ना मिले नल्की में और भी कनीक है स्विस कि उसके हैं कि पर कम कर सकते हैं कि तो यह तो यह कि अदिक्ट से बिल्कुल पादा होता है और उच्छे करता है कि अभी से ही इस present moment से ही आपको कई सारे फायदे मिलने वाले आपकी हैविट चेंज होने वाले तो ये तो बात भी हैविट हमने चेंज कर दी अब मैं नई हैविट कैसे डेवलब करों कि हमको एक हैविट की जगत दूसरे हैविट को तो लाना पड़ेगा ना रिप्लेस तो क करना है कि एक्सोसाइज मुझे करना है तो अभी तक कि हमने जैसे देखा तो यह जो दूद का ग्लास मुझे साइड में दिख रहा था तो दूद की ग्लास को आप सेंटर में लाई है नाइफ साइस का बनाई है उसे कलर दीजे बहुत प्यारा सा और उसके साथ एसके साथ जड़ी जड़ी कर लेंगे तो आपकी नहीं है विव्याद डबलब कर पाएंगे और इसके साथ आपकी पुरानी खराब है वो छूट जाएगी और इससे बहुत ही कमाली चेंज़ आते हैं ऐसा मैंने एक बार नहीं कई बार देखा है अपने लाइफ में कई बार कई छोट है वाले इस टेक्निक के साथ क्योंकि यह बहुत ही कमाल की और बहुत ही मजदा और असान से टेक्निक है और इससे बहुत ही कमाल के चेंज़ आपके लाइफ में होने वादे तो विश्यू और वेरिवेस्ट थैंक्यू नमस्ते